पत्रकार से उसकी जाति पूछना अखिलेश के लिए पड़ गया महंगा। सपा मुखिया पर लगा दोहरे चरित्र का आरोप। सवालों का जवाब देने पर अब संसद में खुद हुए आग बबूला। आपको बता दें कि लोकसभा में मंगलवार को बजट पर चर्चा के दौरान राहुल गांधी की जाति को लेकर उठाए गए सवाल पर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव बुरी तरह भड़क गए और उन्होंने कहा कि आप किसी की जाति कैसे पूछ सकते हैं। उनके इस बयान पर अब भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी ने पलटवार किया है। उन्होंने अखिलेश यादव पर जाति को लेकर दोहरा चरित्र होने का आरोप लगाया है। तो सबसे पहले आपको पूरा मामला क्या है वो समझा देते हैं। दरअसल हुआ ये कि मंगलवार को लोकसभा में बजट पर चर्चा करते हुए राहुल गांधी ने जातीय जनगणना के मुद्दे को जोर शोर से उठाया, जिसका जवाब देने के लिए सत्ता पक्ष की ओर से बीजेपी सांसद अनुराग ठाकुर खड़े हुए। इस दौरान उन्होंने राहुल गांधी की जाति पर सवाल उठाए, कहा कि जिसे खुद की जाति का पता नहीं वो जातीय जनगणना की मांग कैसे कर रहा है, किस हक से कर रहा है। वहीं अनुराग ठाकुर की इस बात पर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव भी बुरी तरह भड़क गए और उन्होंने गुस्से में सवाल किया कि मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि आप जाति कैसे और किस हक से पूछ सकते हैं, आपने जाति कैसे पूछ ली ये हमें बताइए। उन्होंने कहा कि आप जाति पूछ कैसे सकते हैं, जिसके बाद सदन में जमकर हंगामा हुआ, हंगामा देखने को मिला और लगातार ये बहस चलती रही। वहीं इस दौरान लोकसभा में राहुल गांधी और अखिलेश यादव के बीच जबरदस्त बॉन्डिंग भी देखने को मिली। दोनों नेताओं ने मिलकर सत्ता पक्ष को घेरने की कोशिश की, दोनों तरफ से खूब बहस हुई। साथ ही आपको बता दें कि लोकसभा में जाति को लेकर अखिलेश यादव के इस बयान पर पलटवार करते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी ने भी उनके एक पुराने बयान का वीडियो शेयर किया, जिसमें वो सवालों का जवाब देते समय एक पत्रकार से नाम पूछते हुए दिखाई दे रहे हैं, साथ ही उसकी जाति के बारे में वो उससे पूछ रहे हैं। चौधरी ने एक्स पर लिखा, सपा मुखिया अखिलेश यादव का दोहरा चरित्र एक बार फिर उजागर हो गया है। उनकी कथनी और करनी में फर्क साफ नजर आता है। इस बीच सवाल यही उठता है कि जो अखिलेश यादव आज राहुल गांधी की जाति पूछने पर आग बबूला हो गए हैं, सदन में हंगामा मचा रहे हैं अपने बयान को लेकर और एक बॉन्डिंग दिखा रहे हैं राहुल गांधी के साथ, क्या ये वही अखिलेश यादव है जिनकी कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था और पत्रकार से खुद वो पूछते हुए नजर आए थे कि आपका नाम क्या है? तो इसको लेकर भूपेंद्र चौधरी ने उन पर दोहरी राजनीति और दोहरे चरित्र को लेकर आरोप लगाया है। अब आपके हिसाब से कौन सही है, राहुल गांधी और अखिलेश यादव की ये जोड़ी जो कि अभी नई नई पनपी है, या फिर अनुराग ठाकुर और भूपेंद्र चौधरी आपको सही लगे हैं? आपके हिसाब से आपको किसका बयान सहमत करता है, किसके बयान से आप सहमति जताते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।